Hey guys, welcome to my channel guys, आज की क्लास में हम Indian Constitution यानि भार्टी सन्विधान से रिलेटेड 40 Most Important Question डिसकस करेंगे, यह आपका थर्ड पार्ट है, इससे पहले दो पार्ट Indian Constitution के complete हो चुके हैं, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप complete वीडियो देख सकते हैं, तो फिलहाल आज के Question पे Focus करते हैं, तो आपका Next Question दिया हुआ है कि भारत में निंद में से किस लोकसभा अध्यज्यका, फुल कारिकाल सरवाधिक रहा है, आप्शन आपके पास Dr. G.S. धिलन, स्रीमती मीरा कुमार, Dr. बलराम जाखड या स्री हुकुम सिंग, तो Right Option आपको ब बाते हम आपको इनलाइस कररा रहा है । मिन अधिलन, तो स्पता आपकर रहें, कि या आम सफ पार कुन संग, आपको थोड़ी ही महनत की जरूरत है, लेकिन अजैख कशन को याद भी करना है, तोर याद में सब्सक्रा है परइक है Ownednos mudar और पार याद बी option आपका correct है उस question देखते हैं उस question में तरह है कि लोग सभा द्वारा पारिद जग कोई धन भी दे या राज्य सभा में भेजा जाता है तो इसे राज्य सभा द्वारा कितने दिनों में लोग सभा को वापस भेजा देना एक महीना 14 दिन 7 या 20 दिन तो यहां आपका जो राइट अंसर हो जाएगा option number B, 14 दिन में क्या होता है राज्य सभा द्वारा लोग सभा को वापस भेजना होता है द्वारा दिन 14 दिन में उसे भेजना ही होता है धन विद्यक पारित करके या उसे पारित किया जाए या ना किया जाए लेकिन उसे भेजना ही होता है चौदा दिन में तो यहां आपका जो राइट अंसर हो जाएगा हो जाएगा एक बटा दस ने इस कुशन देखते हैं इस कुशन करें कि लोग सभा में अविश्वास प्रस्ताव नियूंतम कितने सदस्यों दोरा समर्थित होना चाहिए तो यहां जो राइट अंसर हो जाएगा हो जाएगा पचास सदस्यों दारा अविश्वासित है यानि समर्थन नहीं मिला है तो वहां अविश्वास प्रस्त्राव पारित हो जाएगा तो यहां ए उप्षिन करेंग है इस कुशन देखते हैं इसमें कर रहा है कि भारत की न्याय पालिका है कैसी है स्वतंत्र है प्रतिबत है अधीन है यह इन में से कोई नहीं तो यहां आपका यह उप्षिन सही है भारत की जो न्याय पालिका है वो स्वतंत्र है नेस कुश्चन देखते हैं Next question में कहा रहा है कि निम लिखित में से सर्वोच न्यायलाय के न्याया धीज की सेना निवर्ति की आयू कौन सी है? 60 वर्स, 62 वर्स, 65 वर्स या 70 वर्स? तो यहां जो राइट अंसर हो जाएगा, हो जाएगा 65 वर्स. next question देखते हैं next question में क्या रहा है कि उच्छ न्यायले के न्याया धीज की स्थेना निव्रति की उम्र क्या है 55, 58, 60 या 62 तो यहां जो राइट अंसर होगा वो होगा option number D 62 next question देखते हैं next question क्या रहा है कि भारत के सरवोच न्यायले के मुख्य न्याया धीज है के स्वानन्द भारती, P सथा विश्वम, मर्कंडित काटजू या इन में से कोई नहीं यहां जो आपका right answer हो जाएगा वो हो जाएगा option number B P सथा सिवा next question देखते हैं इसमें कहा रहा है कि राज जिपाल का कारिकाल कितने वर्ष का होता है चै वर्ष, पाँच वर्ष, पीन वर्ष या चार वर्ष तो यहां आपका B option सही है राज जिपाल का जो कारिकाल होता है वो पाँच वर्ष का होता है फिर कहा रहा है राज जिपाल की न्यूपती कौन करता है रधान मंत्री, मुख्य मंत्री, राष्ट पती या मुख्य नैया दीज यहां जो राइट एंसर हो जाएगा, हो जाएगा option number C राष्ट पाल की जो न्यूपती करता है वो राष्ट पती करता है तो C option करेक्ट है ने इस question देखता है तो राइट option कौन सा हो जाएगा, इसका C option सही है बनवारी लाल पुरोहित ने इस question देखते है ने इस question में करेक्ट है किसी भाटी राजी के राज़पाल से संबंदित निम्लिखित कत्नों में से कौन सा कत्न सर्त्यन नहीं है यानि 4 statement दिये हुए है, जिनमें से 3 statement सही है, एक statement सही नहीं है वही statement आपको find out करना है तो पहला कहा है कि वह भारत के राष्ट पती द्वारा नियूपत हो सकता है, बिल्कुल सही है वह एक से अधिक राज़ों का राज़पाल हो सकता है, ये भी सही statement है वह सामनिता 5 वर्षों तक पद पर रहता है, ये भी बिल्कुल सही है राज़पाल का नियूंतम कारिकाल कितना होता है, 5 वर्षी होता है यानि नियूंतम क्या कारिकाल ही 5 वर्ष का होता है तो ये option गलत है तो इस question की बिहाब पर ये D option correct हो जाएगा ने इस question देखते हैं इसमें कहा रहा है राज जपाल द्वारा जारी किये गए अध्या देश की अधित्तम अवदी कितनी होती है तीन महीने, छै महीने, एक वर्स या दो वर्स तो यहां जो आपका राइट अंसर है वो है option number B छै महीने इस question देखते हैं इस question में कहा रहा है कि मुख्य सचीव का चयन कौन करता है राज जिपाल, राष्ट पती, प्रधान मंत्री या राज जी का मुख्य मंत्री तो इसका जो एंसर हो जाएगा, हो जाएगा राज जी का मुख्य मंत्री यहां जो आपका right option हो जाएगा, वो कौन सा हो जाएगा, option number 2 हो जाएगा, सुचिता का प्रपलानी क्या थी, प्रथम महिला मुख्य मंत्री थी, किसी राजी की, राजी का नाम यहां मेंशन नहीं किया गया है, तो आपको कमेंड करके बताना है, सुचिता क्रपलानी किस राज में मुख्य मंत्री का कारिकाल लगातार सबसे लंबा रहा है, पश्चिम बंगाल, आजपिदेश, सिक्किम या राजस्थान, यहां जो आपका right answer हो जाएगा, वो जाएगा पश्चिम बंगाल, इस कुशन देखते हैं, उस कुशन किया रहा है कि उच्छी नयाले के नाय अ सासन हो, तो कौन सा उप्शन सही हो जाएगा इसका, वी option करेक्ट हो जाएगा, वित्ती आपातिकाल में उच्छी नयाले के नयाधीजों के वेतन में कमी की जासकते है, इसके अलाओ और किसी भी कंडिशन में कमी नहीं होती है, इस कुशन देखते हैं, इस में कहरा है कि बास्टी एक अन्पिता के विसाय में मुद्दे तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका भी ऑप्शन सही हो जाएगा भारती संगी की विभिन इकाईयों के बीच विबाद ये उचित्यम ने आले के मूल अधुगार छेतर में सामिल है इस कोशन देखते हैं इस में करें कि पंचायत चुनाओ निमलिखित में से किस इस्थर पर कराया जाता है ग्राम इस्थर जिला इस्थर नगर इस्थर यह इन में से सब ही यहां जो आपका राइट ऑप्शन है वो है ग्राम इस्थर पंचायत चुनाओ ग्राम इस्थर पर कराया जाता है इस कोशन इस question में कर रहा है कि भारत में किनके चुनाओं में पुल सीटों की एक तिहाई महिलाओं के लिए आरचित होती हैं ग्रामीडियम सहरी इस्थानी निकायों में विधान सभाओं में विधान परिशदों में या इनने से सभी में तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका ग्रामीडियम सहरी इस्थानी निकायों में चुनाओं में पुल सीटों की एक तिहाई सीट ने महिलाओं के लिए आरचित होती हैं ए ऑप्शन करेक्ट है इस question देखते हैं इस question क्या रहे है कि नगर निगम का अध्यच्य कौन होता है महापौर घंड विकास अधिकारी उपयूक्त या उपरियूक्त में से कोई नहीं तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका यह option सही है महापौर इस question देखते हैं इस question क्या रहे है कि भारत में सरुप्रिथम 2 अक्टूबर 1969 में पंचायती राजविवस्था कहां से प्रारंब हुई वर्धमान जो की पशिममंगाल में है गया जो की बिहार में है पैजवाबाद जो की उत्तर प्रदेश में है या नागवर जो की राजस्थान में है राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका नागवर जो की राजस्थान में है सरुप्रिथम 2 अक्टूबर 1969 में पंचायती राजविवस्था नागवर में प्रारंब ही हुई थी तो यहां आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ने इस question देखते है इसमें कहारा है कि भारत की समीधान के अंतरगत आर्थिक योजना विशय है कि सुची मैं राजसूची में संग्वर्थी सुची में निर्देशन नहीं है तो राइट ऑप्शन जो है वह है समवर्थी सुची में इस question देखते हैं इस question दो इस question नहीं कहा रहा है औसिस्ट सक्ति जिनका उलेख संगी राज या साम उर्ती सूचियों में नहीं किया गया है लिमलिखित में से किस में नहीत होते हैं राज सभा में, संसद में, राज विधान मंडलों में या लोग सभा में तो यहां आपका D-Option करेक्ट हो जाएगा संसद में नहीत होते हैं नहीं किस को जवाबदार है संसद को, राज विधान मंडल को, राष्टपती और उपर राष्टपती कारेकाल को या इनमें से सभी को तो राइट ओप्शन जो हो जाएगा, ओप्शन नम्बर D, इनमें से सभी को चुनाओ आयोग से संबंद में, चुनाओ आयोग को, इन सभी को जवाबदार होता रहती है D-Option करेक्ट हो जाएगा, जाने इस कुछन देखते है इसमें कहा रहा है कि भारत में किसी राजनीतिक पार्टी को मानिता किसके द्वारा दी जाती है निर्वाचन आयोग के द्वारा, सर्वोचन आयले के द्वारा, संसत के द्वारा, या राष्टपती के द्वारा यहाँ आपका यह option सही हो जाएगा किसी राजनीतिक पार्टी को मानिता निर्वाचन आयोग द्वारा दी जाती है यह option correct हो जाएगा ने इस question देखते हैं ने इस question में कहा रहा है कि भारत के प्रथम चुनाओं आयोग तो कौन थे आरवी एस पेई यत्री सुकुमार सेन डाक्टर नागेन सिंह यह डाक्टर के त्रिवेदी यहाँ जो आपका भी option ने correct हो जाएगा सुकुमार सेन ने इस question देखते हैं Right option पॉर्ण साही हो जाएगा भारती रास्ट्यता प्राप्त वैसक मतदान कर सकते हैं लोग सभा के लिए रास्ट्पति द्वारा मनयवनीत दो सदर से किस विसे समुधाएके होते हैं अनुसूचित जन जाती इंगलो इंडियन या मुस्लिम तो यहाँ आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा इंगलो इंडियन इसकूशन देखते हैं इसकूशन में गारा है कि भारती सन्विधान के अनुसार यहाँ कितनी प्रकार के आपातकाल है तीन, दो, चार या पाँच यहाँ कही ऑप्शन सही हो जाएगा तीन प्रकार के आपातकाल है इसकूशन देखते हैं इसकूशन में कहा रहा है कि भारती सन्विधान के किस अनुच्छेत की अंतरगत किसी राज में राष्टपती सासन लागू किया जा सकता है तीन, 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 जो आपका डी ऑप्शन हो जाएगा राज्जपाल की सिफारीस पर राश्ट्यपाती द्वारा निए इस कुछन देखते हैं इसकुर्शन में करें कि अनुछे 356 के अधीन आपात इस्थिती की घोष्णा की इस्थिती में राज में कौन सासन करता है प्रधान मंतरी, मुख्य मंतरी, राज जी पाली या राज जी का मुख्य नायादीस यहाँ आपका C option सही हो जाएगा राज जी पाली ने उसकुशन देखते हैं ने उसकुशन में करें कि मैंसे किस आपात कालीन इस्थिति की गोशना आज तक भारत में नहीं हुई है वित्ती संकट जो अभी है प्रिजेंट में वो स्री लंका में है यह अभी की करेंट न्यूज है यहाँ जो इस कुश्चन के भिया पे सही option हो जाएगा C भारत में वित्ती संकट के कारण कोई भिया पात कालीन इस्थिति गोशना अभी तक नहीं की गई गई है इस कुश्चन देखते हैं इस में कहा रहा है जब कोई राज राष्टपती के सासन के अंतरगत होता है तब उस राज का बचट कौन पारिग करता है राष्टपती संगीय मंत्री परिसत संसथ यदित्त मंत्राल है यहां कसी ऑप्सन सही हो जाएगा संसत पारिग करता है इस कुश्चन देखते हैं इस कुश्चन में कहा रहा है कि भाटी संविधान में संविधान संसोधन की प्रक्रिया किस राष्ट के संविधान पर आधारित है इस वीडियो में अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं मुझसे करूँगी कि आपके डाउट्स को क्लियर कर सबूँ इस अभी इंपॉर्टन कुश्चन है इन्हें सबको याद कर लीजिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत जन्यवाद थेंक्यू